अस्सलाम वालेकुम। इस INTRODUCTION TO TEXTILE के कोर्स में अभी तक हम लोग ओवरऑल टेक्सटाइल का Flowchart पढ़ चुके हैं और फाइबर रिलेटेड टॉपिक भी पढ़ चुके हैं। बेसिकली फाइबर की क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं, उसके अंदर किस तरह की क्लासिफिकेशन होती हैं, natural fibres, man made fibres, इन सारी चीज़ों को हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। अब फाइबर के बाद ज़ाहिर है हमारे पास नेक्स्ट जो स्टेप है वो है Yarn formation, Yarn Manufacturing. तो Yarn Manufacturing समझने के लिए बेसिकली धागा होता क्या है, इसको समझने के लिए हमें yarn की पर्टिकुलर डेफिनेशन चाहिए, ठीक है। अब ये याद रखिएगा, डेफिनेशन कभी भी फिक्स नहीं होती है, ये रिलेटिव है और टाइम टू टाइम चेंज होती जाती है। मतलब जो सेंटेंस उस कॉन्सेप्ट को अच्छे से एक्सप्लेन कर देता है बगैर किसी लूप होल्स के, उसको हम डेफिनेशन मान सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली yarn की जो यहाँ मैंने डेफिनेशन लिखी है उसके अंदर मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज़ को इंक्लूड करने के लिए वो क्या लिखी है कि yarn क्या होता है, एक तरह की कंटिन्यूस स्ट्रैंड। स्ट्रैंड आपको पता है वन डायमेंशनल ऑब्जेक्ट होता है जिसकी एक कंटिन्यूस लेंथ होती है, उसे आप स्ट्रैंड कहेंगे, ठीक है। तो continuous strand of fibres, fibre का एस जो है ब्रैकेट में लिखा है, जाहिर है क्योंकि एक फाइबर की भी अगर कंटिन्यूस लेंथ का है उसको भी हम yarn कंसिडर कर सकते हैं और बहुत सारे छोटे छोटे फाइबर मिलाकर भी हम उसे yarn में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। और साथ ही उसमें क्या होनी चाहिए, रिक्वायर्ड स्ट्रेंथ होनी चाहिए, ठीक है। तो yarn की डेफिनेशन के हम कह सकते हैं कि दो इंपॉर्टेंट पार्ट हैं, continuous strand of fibres with required strength, ठीक है जी। इसी तरीके से एक और पर्टिकुलर नाम आपने सुना होगा कि स्पिनिंग मिल बहुत सुना होगा, ठीक है। तो स्पिनिंग इटसेल्फ है क्या, बेसिकली Yarn Manufacturing को हम लोग स्पिनिंग कह रहे होते हैं, ठीक है। आपको याद होगा हमने फाइबर में भी एक पर्टिकुलर टॉपिक पढ़ा था कि फाइबर फॉर्मेशन के अंदर भी हम मेल्ट स्पिनिंग, ड्राई स्पिनिंग या वेट स्पिनिंग की बात कर रहे थे, क्यों, क्योंकि वहाँ पर हम फाइबर फॉर्मेशन कह रहे थे, उसको स्पिनिंग क्यों कहना पड़ गया, इस कॉन्सेप्ट को भी बड़े गौर से समझ लें। यहाँ पर मैंने अभी समझाया आपको कि एक सिंगल फाइबर भी अगर कंटिन्यूस लेंथ का होगा, मतलब फिलामेंट होगा, तो उसको भी हम एज अ yarn ट्रीट कर सकते हैं अगर उसमें रिक्वायर्ड स्ट्रेंथ है, ठीक है। तो अगर हम उसी को डायरेक्ट yarn के तौर पर ट्रीट कर रहे हैं, इसी वजह से फिलामेंट फाइबर की फॉर्मेशन भी स्पिनिंग कहलाएगी, ठीक है जी। अब आगे आ जाते हैं, yarn का एक बेसिक आइडिया हो गया, आपके दिमाग में एक तस्वीर बनने लगी yarn की कि एक तरह की कंटिन्यूस स्ट्रैंड है, ठीक है। तो इसकी क्लासिफिकेशन भी बड़ी ज़रूरी है, ज़ाहिर है कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से समझने के लिए, प्रॉपर्टीज़ को समझने के लिए, अपनी स्टडीज़ को आसान करने के लिए हम चीज़ों को क्लासीफाई कर लेते हैं ताकि हमें प्रॉपर्टीज़ याद रहें। तो अब ज़ाहिर है yarn को भी हमने क्लासीफाई करना है, तो किस बेसिस पे yarn को क्लासीफाई करना चाहिए। सबसे इम्पॉर्टेंट बेस ऑफ क्लासिफिकेशन जो होती है yarn की वो होती है फाइबर लेंथ। आपको याद होगा हमने फाइबर की जब क्लासिफिकेशन पढ़ी थी तो हमने लेंथ की बेसिस पे दो तरह के फाइबर डिस्कस किए थे, एक स्टेपल फाइबर जो कि स्मॉल लेंथ होते हैं, लिमिटेड लेंथ होती है जिसकी, और एक फिलामेंट फाइबर। फिलामेंट फाइबर मतलब जिनकी कंटिन्यूस लेंथ होती है, मेनली किलोमीटर्स में होते हैं। स्टेपल फाइबर की जो लेंथ होती है मिलीमीटर, मीट, मीटर, फीट, इस लिमिटेड रेंज के अंदर होते हैं, ठीक है। अब स्टेपल yarn क्या होता है? बेसिकली जो कि स्टेपल फाइबर्स से बनाया जाए। Filament yarn क्या होता है? जो कि फिलामेंट फाइबर्स से बनाया जाए। अब इनमें प्रॉपर्टीज़ का क्या फ़र्क है, सबसे पहले तो ये समझना है। मतलब आपको एक आइडिया हो गया कि लेंथ की बेसिस पे भी, फाइबर लेंथ की बेसिस पे भी yarn को हम दो तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं। ऐसा yarn जो स्टेपल फाइबर्स से बना हो उसे हम स्टेपल yarn कहेंगे या फिर Spun yarn कहेंगे। स्पन क्यों कहते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसकी तरफ भी हम आते हैं। Filament yarn जो कि फिलामेंट फाइबर से बना हुआ हो, इमेजिन करें कि हमारे पास स्टेपल फाइबर है और सारे सीधे सीधे मौजूद हैं, तो ये मेरे पास सपोज एक कंटिन्यूस स्ट्रैंड बन रही है और यहाँ पर भी मेरे पास फिलामेंट फाइबर की भी एक कंटिन्यूस स्ट्रैंड बन रही है। बहुत गौर से इस कॉन्सेप्ट को इमेजिन करिएगा, सारे स्टेपल फाइबर भी सीधे सीधे हैं, फिलामेंट फाइबर भी सीधे सीधे हैं। अगर मैं इस स्टेपल yarn को यहाँ से ग्रैब करूँ और खींचूँ तो क्या ये उस स्ट्रेंथ को, उस फोर्स को बर्दाश्त कर सकेगा? बिल्कुल भी नहीं कर सकेगा, क्योंकि फाइबर सीधे हैं, फाइबर स्लिप हो जाएंगे और yarn ब्रेक हो जाएगा। वहीं पर अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ Filament yarn की, इसके अंदर अगर मैं इसको पकड़ के इस तरीके से खींच रहा हूँ तो क्या होगा, वो फोर्स इक्वली सारे के सारे फिलामेंट्स पे अप्लाई हो रही है, बीच में कोई लूज पॉइंट नहीं है, सारे के सारे yarn, सारे के सारे फाइबर्स जो हैं उस फोर्स को एक तरीके से बर्दाश्त करेंगे, तो इस वजह से यहाँ पर ब्रेकेज नहीं आएगा। यहाँ पर क्योंकि फाइबर्स एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं थे, स्लाइड हो सकते थे, इस वजह से ये ब्रेक हो गया। मतलब अगर मैं स्टेपल yarn बना रहा हूँ और सारे फाइबर सीधे हैं तो उसमें कोई स्ट्रेंथ नहीं होगी, क्योंकि वो एक दूसरे को होल्ड नहीं कर रहे। अगर मैं चाह रहा हूँ ये फाइबर्स एक दूसरे को होल्ड करने लग जाएं तो हमें क्या करना होगा, इसके अंदर ट्विस्ट डालना होगा। तो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, स्टेपल yarn के अंदर ट्विस्ट की रिक्वायरमेंट होती है। स्ट्रेंथ देनी है तो आपने लाजमी ट्विस्ट करना होगा। जितना ट्विस्ट करेंगे फाइबर्स की ग्रिप एक दूसरे पे बनती जाएगी और उस वजह से yarn स्ट्रांग होता जाएगा। और जाहिर है आप ट्विस्ट कर रहे हैं, उसको रोटेट कर रहे हैं, तो इसीलिए इसके लिए वर्ड यूज़ हुआ है Spun yarn. फिलामेंट के अंदर एज सच ट्विस्ट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं थी, बगैर ट्विस्ट किए भी आप जब इस पर फोर्स अप्लाई कर रहे हैं तो वो इक्वली सारे फिलामेंट पे डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, तो स्ट्रेंथ के लिए ट्विस्ट की कोई ख़ास रिक्वायरमेंट मौजूद नहीं होती फिलामेंट में। एज अ टेक्सचर अगर कोई बायर बोले तो हम इसके अंदर ट्विस्ट इंसर्ट ज़रूर कर सकते हैं। तो इस बेसिक कॉन्सेप्ट को याद रखना है कि स्टेपल में ट्विस्ट के बगैर वो बन नहीं सकता, स्ट्रेंथ बिल्कुल ही नहीं होगी, लूज फाइबर होंगे, स्लिप हो जाएंगे फोर्स अप्लाई करने पे, फिलामेंट के अंदर स्ट्रेंथ होगी। ठीक है, इसी बेसिस पे अगर हम स्ट्रेंथ का कंपैरिजन करें तो स्टेपल में ज़्यादा स्ट्रेंथ होनी चाहिए, फिलामेंट में कम स्ट्रेंथ होनी चाहिए। इसी कॉमन सेंस की बेसिस पे हम कई सारे डिफरेंसेस डिस्कस कर सकते हैं। अब मिसाल के तौर पे धागे की सरफेस पे जो हेरीनेस होती है, yarn की सरफेस पे जो हेरीनेस होती है, प्रोट्रूडिंग फाइबर्स होते हैं, वो इन दोनों में से कौन से yarn पे होंगे। अगर मैं इस yarn को देख रहा हूँ तो इसकी सरफेस के ऊपर जाहिर है Filament yarn है तो इसके अंदर बीच में कोई एंड पॉइंट नहीं होगा किसी फाइबर का। लेकिन अगर मैं इस yarn की बात कर रहा हूँ, आपको पता है सारे स्मॉल फाइबर हैं, तो there is a possibility बीच बीच में फाइबर के एंड पॉइंट्स आ रहे हैं, वहाँ जो भी बीच में एंड होगा सरफेस पे मौजूद वो लाजमी प्रोट्रूड करेगा, और जितना ट्विस्ट बढ़ाएंगे उतना वो हेयरीनेस इंक्रीज होगी उसकी, ठीक है। तो हेयरीनेस बेसिकली हमारे पास स्टेपल yarn में है, Filament Yarn में कोई हेयरीनेस नहीं मौजूद। इसी बेसिस पे हम लस्चर को भी डिफाइन कर सकते हैं कि हेयरीनेस जाहिर है इसमें ज़्यादा है तो इसका लस्चर कम होगा, Filament Yarn का लस्चर कंपैरेटिवली ज़्यादा होगा। सिर्फ लस्चर ही नहीं, हेयरीनेस की बेसिस पे आप फ्रिक्शन को भी एसोसिएट कर सकते हैं। किस तरीके से? बेसिकली अब क्योंकि इस स्टेपल yarn के अंदर हेयरीनेस ज़्यादा है तो फ्रिक्शन भी ज़्यादा होगी, मतलब किसी सरफेस से अगर ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से टच होके गुजरेगा तो उसमें हीट जनरेट होगी, ब्रेकेज के चांसेस बढ़ सकते हैं। वहीं फिलामेंट की बात की जाए तो फिलामेंट के अंदर हेयरीनेस नहीं है तो इसकी फ्रिक्शन कंपैरेटिवली लो होगी, सरफेस हीटअप नहीं होगी इतनी जल्दी, ठीक है। ये बहुत बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं, क्योंकि जैसे जैसे आगे जाएंगे ये सारे बेसिक पॉइंट्स रिलेट कर पाएंगे आप अच्छे तरीके से, ठीक है। इसी बेसिक कॉन्सेप्ट की बेसिस पे अगर हम एब्जॉर्बेंसी को भी रिलेट करें, इन दोनों में से क्या लगता है आपको कौन से yarn में ज़्यादा एब्जॉर्बेंसी होगी? सरफेस की बेसिस पे बात की जाए तो सरफेस में जिसमें हेयरीनेस ज़्यादा होगी, सरफेस एरिया ज़्यादा होगा, उसमें एब्जॉर्बेंसी बढ़ जाएगी। वहीं पर अगर हम फिलामेंट की बात कर रहे हैं तो इसकी सरफेस के ऊपर कोई हेयर्स नहीं है, बिल्कुल स्मूथ सरफेस है, तो सरफेस के ऊपर कोई ख़ास एब्जॉर्बेंसी नहीं मौजूद होगी। सिर्फ इतनी ही नहीं बल्कि कई कई सारे इसमें डिफरेंसेस बताए जा सकते हैं कॉमन सेंस की बेसिस पे। आप कोई डिफरेंस पूछना चाहें तो कमेंट में ज़रूर मेंशन करिएगा ताकि हम उस पर डिस्कशन कर सकें, ठीक है। आगे चलते हैं। ये तो हमने फाइबर लेंथ की बेसिस पे yarn को क्लासिफाई किया। बिल्कुल इसी तरीके से yarn के अंदर जो ट्विस्ट आता है उस ट्विस्ट की बेसिस पे भी हम yarn को क्लासिफाई कर सकते हैं। आप बहुत गौर से समझें, yarn के अंदर अगर फाइबर्स इस डायरेक्शन में ट्विस्ट हुए हुए हैं या फिर इस डायरेक्शन में ट्विस्ट हुए हुए हैं, ठीक है, तो इसको एस ट्विस्ट कहा जाता है क्योंकि एस में आपने देखा होगा ये पर्टिकुलर डायगोनल मौजूद होता है, और जेड ट्विस्ट इसे कहा जाता है क्योंकि जेड में ये पर्टिकुलर डायगोनल मौजूद होता है। इस एस ट्विस्ट को लेफ्ट हैंड ट्विस्ट भी कह सकते हैं हम और जेड ट्विस्ट को राइट हैंड ट्विस्ट भी कह सकते हैं। ये तो ट्विस्ट की बेसिस पे क्लासिफिकेशन है। उसके अलावा कुछ और भी टाइप्स होती हैं हमारे पास। ट्विस्टलेस yarn होता है। फॉर एग्जांपल ये जो Filament Yarn है जिसमें कोई ट्विस्ट नहीं है, इसको हम ट्विस्टलेस yarn कहेंगे। या फिर कई दफ़ा ऐसे भी सिनेरियोज होते हैं कि आप फॉल्स ट्विस्ट क्रिएट करते हैं, मतलब टेक्सचर इस तरह का होता है कि आपको अपेयर धागा ऐसा होगा जैसे उसमें ट्विस्ट मौजूद है, बट इन रियलिटी उसमें ट्विस्ट मौजूद नहीं होता। तो इस तरह की कई और चीज़ें भी हैं जो कि हम लोग डिटेल में देखते जाएंगे जैसे जैसे उसकी ज़रूरत पेश आएगी, ठीक है। तो एस ट्विस्ट और जेड ट्विस्ट की बात हो गई। अब यहाँ पर बहुत ज़रूरी बात कि हमने एस या जेड की ही टर्म क्यों यूज़ की, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज की टर्म क्यों यूज़ नहीं की, इसको भी समझ लें। अक्सर ये सवाल बच्चों के दिमाग में आ रहा होता है। अब इसको बहुत गौर से समझें कि अगर मैं इस yarn को नीचे से ट्विस्ट कर रहा हूँ, सपोज क्लॉकवाइज ट्विस्ट कर रहा हूँ, ऊपर से होल्ड करना पड़ेगा। लेकिन अगर मैं ऊपर से ट्विस्ट करूँ, नीचे से होल्ड करूँ, तो मेरे पास सिनेरियो कंपैरेटिवली बिल्कुल ही डिफरेंट होगा। मुझे इसको एंटी क्लॉकवाइज ट्विस्ट करना पड़ेगा। मतलब देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि एक ही yarn में दोनों तरह के ट्विस्ट मौजूद हों। बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर भी। इसीलिए हमने एस या जेड को बेस बना लिया, मतलब डायगनल की बेसिस पे हम इसको ट्विस्ट कह रहे होते हैं, ठीक है। डायगनल अगर ये वाला है, इसको आप नेगेटिव ट्विस्ट भी कह सकते हैं, क्योंकि अगर आपने बेसिकली स्लोप का कॉन्सेप्ट पढ़ा हो मैथमेटिक्स में तो आपको पता होगा ये नेगेटिव स्लोप बन रहा है। नेगेटिव ट्विस्ट भी आप एस ट्विस्ट को कह सकते हैं और जेड ट्विस्ट को पॉजिटिव ट्विस्ट भी कह सकते हैं, क्योंकि इस तरह का जो स्लोप होता है ज़ीरो से 90 डिग्री के दरमियान दरमियान वो हमारे पास पॉजिटिव ट्विस्ट कहलाता है। बेसिकली स्लोप हमारे पास पॉजिटिव होता है, दैट इज़ द रीज़न. अच्छा, अब यहाँ पर अक्सर एक सवाल ये आता है कि अगर मैं इसको 180 डिग्री ट्विस्ट कर लूँ तो क्या ये चेंज हो जाएगा? बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा। देखें जेड में ये वाला जो डायगोनल बन रहा है, अगर मैं इसको 180 डिग्री भी रोटेट कर लूँ तो इसके डायगोनल में कोई तब्दीली नहीं आएगी। देखें जेड के अंदर अभी भी वो उसी तरह का डायगोनल है और एस के अंदर जो है अभी भी एग्जैक्ट उसी तरह का डायगोनल है। लेकिन तब्दीली कब आएगी? जब मैं इसको 180 की बजाय सिर्फ 90 के एंगल पे ट्विस्ट करूँ। 90 के एंगल पे क्या हुआ, मेरे पास जो डायगोनल था कौन सा बन गया, इस तरह का डायगोनल बन गया। मतलब हमारे पास ट्विस्ट की डायरेक्शन कब चेंज होगी? जब हम उसे 90 पे रोटेट करेंगे। 180 पे रोटेट करने से कभी भी ट्विस्ट चेंज नहीं होता। मतलब हमने इसको धागे को वर्टिकल रखना है या हॉरिजॉन्टल रखना है, ये चीज़ मैटर करती है। आप कभी भी किसी धागे का ट्विस्ट चेक कर रहे हैं तो हमेशा याद रखिएगा कि स्टैंडर्ड क्या कहता है कि आप उस धागे को हमेशा कैसे रखें, वर्टिकल रखें। वर्टिकल रखने के बाद ही आप उसका ट्विस्ट निकालें और आपको उस पर सही ट्विस्ट मिलेगा। अगर आपने धागे को हॉरिजॉन्टली रखा है और फिर आप ट्विस्ट चेक कर रहे हैं तो वो किस तरह का ट्विस्ट होगा? बेसिकली बिल्कुल ऑपोजिट ट्विस्ट होगा। मिसाल के तौर पे मेरे पास यहाँ पर ये yarn है, इसके अंदर मैं ट्विस्ट बना रहा हूँ, तो बज़ाहिर ये धागा मैंने कैसे रखा हुआ है, हॉरिजॉन्टल रखा हुआ है, और उसमें मुझे ट्विस्ट कैसा नज़र आ रहा है, ये जेड वाला डायगोनल नज़र आ रहा है, ठीक है। तो मैं इस बेसिस पे इसको जेड कह सकता हूँ, बट इन रियलिटी मुझे पता है कि स्टैंडर्ड के ख़िलाफ़ बात हो रही है, क्योंकि मुझे असल ट्विस्ट कब पता चलेगा, जब मैं इसको वर्टिकली रखूँगा। बहुत गौर से देखें, जब मैंने इसको वर्टिकल स्ट्रक्चर में कन्वर्ट किया तो मेरे पास ये ट्विस्ट किस तरह का हो गया, एस ट्विस्ट हो गया, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, yarn को हमेशा वर्टिकली रख के, सीधा रख के आपने उसका ट्विस्ट निकालना है, उसी बेसिस पे आप डिफाइन कर सकते हैं उसके ट्विस्ट को। तो हमने ट्विस्ट की बेसिस पे भी बात कर ली। अब हम आ जाते हैं प्लाइज की बेसिस पे। प्लाइज बेसिकली किसे कहा जाता है, कंपोनेंट्स को कहा जाता है। याद करें हम लोगों ने फाइबर प्रॉपर्टीज़ में प्लायबिलिटी पढ़ी थी, फ्लेक्सिबिलिटी से ही एसोसिएट करके, ability of fibres to get twisted with each other, ठीक है। तो उस बेसिस पे हम समझते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास क्या कॉन्सेप्ट है, मिसाल के तौर पे हमारे पास ये सारे के सारे फाइबर कैसे हैं, स्टेपल फाइबर्स हैं। इन स्टेपल फाइबर्स में अभी फ़िलहाल कोई ट्विस्ट है? बिल्कुल भी नहीं।
लेकिन जब इन फाइबर्स को मैं ट्विस्ट कर दूंगा तो ये मेरे पास क्या बनेंगे, एक Single yarn बनेगा। Single yarn की पहचान क्या होती है कि आप उसे अनट्विस्ट करो तो उसमें से क्या निकल आएंगे, फाइबर निकल आएंगे, मज़ीद दूसरे धागे नहीं निकलेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि ऐसे भी yarn पॉसिबल हैं कि अगर हमें उन्हें अनट्विस्ट करें तो उसमें से मज़ीद धागे निकलें। इस चीज़ को समझते हैं। अब मेरे पास एक Single yarn की डेफिनेशन क्लियर हो गई कि मैं स्टेपल फाइबर्स को ट्विस्ट करके जो धागा बनाऊंगा Single yarn कहलाएगा, उसे अनट्विस्ट करके क्या निकलेंगे, उसमें से स्टेपल फाइबर्स निकलेंगे। लेकिन अगर मैं दो या दो से ज़्यादा Single yarns को आपस में ट्विस्ट करूंगा तो भी मेरे पास एक धागा बनेगा, और वो जो धागा बनेगा क्या कहलाएगा, Plied yarn. तो Plied yarn की डेफिनेशन क्या होगी, when we twist two or more single yarns with each other what will form, plied yarn will form. ठीक है, Plied yarn के अंदर बेसिकली क्या होंगे, Single yarns होंगे। मतलब इसकी पहचान क्या है कि अगर मेरे पास एक धागा है, उसे अनट्विस्ट करने पे मेरे पास उसमें से मज़ीद Single yarns निकल रहे हैं तो वो चीज़ क्या कहलाएगी, Plied yarn. बिल्कुल इसी तरीके से Plied yarn को भी आप ट्विस्ट कर सकते हैं। जैसे ये Plied yarn है, दो या दो से ज़्यादा Plied yarns को आपस में ट्विस्ट करने पे हमारे पास क्या बनेगा, Cord yarn बनेगा। जैसे जैसे उसकी थिकनेस बढ़ती जाएगी उसकी स्ट्रेंथ भी बढ़ती चली जाएगी। ठीक है जी, तो ये Cord yarn है हमारे पास, और जितनी उसकी थिकनेस बढ़ेगी उसको फैब्रिक में इस्तेमाल करना कंपैरेटिवली मुश्किल हो जाएगा। फिर ज़ाहिर है आप उससे हाई परफॉर्मेंस यूजेस ले सकते हैं, बेसिकली आप उसे रस्सी के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, Cord yarn का मेनली ये यूज़ हो रहा होता है। ठीक है, अब सवाल ये पैदा होता है कि मैं एक नॉर्मल Single yarn की ही एक थिक रोप बना लेता, क्या इशू आता? मैं इतने सारे पहले उसको Single yarn बनाया, फिर प्लाइड में कन्वर्ट किया, कॉस्ट बढ़ गई, फिर Plied yarn से कॉर्ड में कन्वर्ट किया और कॉस्ट बन गई। मैं डायरेक्टली Single yarn को इतना थिक बना लेता, इशू क्या आता कि मुझे उसमें ट्विस्ट बहुत ज़्यादा ऐड करना पड़ता, बग़ैर उस ट्विस्ट के उसमें फोर्स मौजूद नहीं होती। लेकिन ट्विस्ट इतना ज़्यादा ऐड करने पे क्या मसला आता कि उसकी फ्लेक्सिबिलिटी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती, वो रस्सी इतना ज़्यादा बेंड नहीं हो पा रही होती। वहीं पर अगर मैं एक बात करूं कि मेरे पास बहुत ही वीक किस्म का Single yarn है, कम ट्विस्ट है, लेकिन जैसे ही मैं उसको प्लाइड में कन्वर्ट करूंगा तो क्या होगा, उसके अंदर स्ट्रेंथ इंप्रूव हो जाएगी, और फिर मैं उसको कॉर्ड में कन्वर्ट करूंगा, स्ट्रेंथ इंप्रूव हो जाएगी। मतलब ओवरऑल जो Single yarn था उसके अंदर इतना ट्विस्ट इंक्रीज नहीं हो रहा अगर मैं इस पर्टिकुलर सीक्वेंस में बना रहा हूँ। डायरेक्टली Single yarn को इतना मोटा करता, ट्विस्ट की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से उसकी फ्लेक्सिबिलिटी कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती थी। ठीक है, तो रोप्स आपको ज़ाहिर है फ्लेक्सिबल चाहिए, इसी वजह से हम Cord yarn में कन्वर्ट करते हैं। डायरेक्टली आप उसको Single yarn को इतना थिक बनाने से परहेज़ करते हैं, क्यों? क्योंकि इसके ट्विस्ट बढ़ाने की वजह से उसकी फ्लेक्सिबिलिटी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगी। ठीक है, बिल्कुल इसी तरीके से ये भी सवाल पैदा होता है कि हम Plied yarn क्यों बना रहे हैं, हम डायरेक्टली Single yarn को उतना थिक कर लेते हैं। बहुत गौर से देखें, सिंगल, Single yarn को अगर मैं इतना थिक करूँगा, फाइबर्स उसके अंदर भरे हुए होंगे, इतनी ज़्यादा एम्प्टी सॉकेट्स क्रिएट नहीं होंगी। लेकिन अगर मैं Plied yarn उतना ही थिक बना रहा हूँ, मतलब दो Single yarn use कर रहा हूँ तो मेरे पास उसका सरफेस एरिया कंपैरेटिवली ज़्यादा है। अगर उतने ही एरिया में मैं तीन यूज़ कर रहा हूँ तो सरफेस एरिया कंपैरेटिवली बढ़ता जा रहा है और उसके बीच में एक हॉलो सॉकेट भी क्रिएट हो रहा है। इसका फ़ायदा ये होगा कि Single yarn में हॉलो सॉकेट तो नहीं था, उसमें कोई इतनी अच्छी थर्मल इंसुलेशन नहीं आ सकती थी, लेकिन जब Plied Yarn हम बना रहे हैं तो उसमें थर्मल इंसुलेशन भी क्रिएट होगी। इसी वजह से आपने गौर किया होगा कि अक्सर विंटर क्लोथिंग में जो धागा मौजूद होता है उसके अंदर अगर आपने कभी नोट किया हो, उसके धागे निकाल के अनट्विस्ट करके देखा हो तो कम से कम भी वो थ्री या फोर प्लाइड होता है, ठीक है। जितने प्लाइज आप बढ़ाएंगे उतने हॉलो सॉकेट्स उसके दरमियान क्रिएट होना शुरू हो जाएंगे, जिसकी वजह से उसमें एयर लॉकिंग मैकेनिज्म आ जाएगा और उस एयर लॉकिंग मैकेनिज्म की वजह से उसमें थर्मल इंसुलेशन प्रोड्यूस होगी। तो ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। बेसिकली यहाँ तक हम लोगों ने क्लासिफिकेशंस डिस्कस करी हैं। अभी फाइबर की लेंथ की बेसिस पे क्लासीफाई कर लिया हमने, फिर ट्विस्ट की बेसिस पे, प्लाइस की बेसिस पे। इसी तरीके से Filament Yarn की भी बहुत सारी क्लासिफिकेशन होती हैं। इस, इसके ऊपर भी अगर डिटेल वीडियो मैंने बनाई तो इंशाल्लाह मैं उसका लिंक अटैच कर दूंगा। आगे चलते हैं। अच्छा जी, yarn की क्लासिफिकेशन के बाद अब ज़ाहिर है बहुत सारे तरीके से yarn बनाया जा सकता है, बहुत सारे फाइबर्स को अलग-अलग तरीके से स्पन किया जाता है, ठीक है। हम यहाँ पर मेनली Cotton की बात कर रहे हैं। Cotton एक शॉर्ट स्टेपल फाइबर है जिसकी बेसिस पे हम उसके शॉर्ट स्टेपल फाइबर के spinning सिस्टम अलग होते हैं। लॉन्गर स्टेपल फाइबर्स के spinning मैकेनिज्म, उसके spinning सिस्टम्स कंपैरेटिवली डिफरेंट होते हैं। तो Cotton की बात हो रही है, ज़ाहिर है इसमें सबसे ज़्यादा मशहूर और कन्वेंशनल किस्म का प्रोसेस हमारे पास कौन सा है, ring spinning प्रोसेस है। तो किस तरीके से हम एक Cotton को field से लेके yarn में कन्वर्ट करने तक का प्रोसेस कर रहे होते हैं उसको हम यहाँ पर समझते हैं। यहाँ पर बेसिकली हमारे पास क्या है, Flowchart है, इसको ज़रा देखते हैं, ठीक है। ज़ाहिर है हमारे पास field में क्या था, प्लांट था, प्लांट के ऊपर Cotton ग्रो कर रही होती है, ठीक है। अब बेसिकली इतना जो प्लांट है उसके अंदर जो Cotton का फ्लावर ग्रो होता है या फ्रूट ग्रो होता है, जिसे हम फ्रूट कह सकते हैं, हमें पूरा का पूरा प्लांट चाहिए या सिर्फ वो फाइबर चाहिए? अब ज़ाहिर है फाइबर चाहिए। अगर पूरा प्लांट चाहिए होता है, स्टेम फाइबर के केस में हमें प्लांट चाहिए होता है तो हम पूरा प्लांट उसमें से हार्वेस्ट करते हैं, निकालते हैं, हार्वेस्टिंग की टर्म यूज़ होती है। लेकिन अगर Cotton चाहिए तो हमें उसका जो फ्रूट है वो प्लक करना पड़ेगा, ठीक है। बेसिकली जो फ्रूट है इसका क्या कहलाता है, बॉल कहलाता है, Cotton बॉल भी हम उसे कह सकते हैं, ठीक है। तो plucking से हमें वो चीज़ मिल जाती है। अब ये plucking पुराने ज़माने में तो बेसिकली मैनुअली कराई जा रही होती थी। उसमें ये भी होता था कि लोगों को इतनी पहचान होती थी, वो मेच्योर या इमेच्योर Cotton को शुरू में ही सेपरेट कर लेते थे। लेकिन आजकल क्या होता है, बेसिकली ऑटोमेटिकली ये ये चीज़ कराई जा रही होती है, उसके अंदर जितना भी Cotton फाइबर है सारा का सारा एक्सट्रैक्ट किया जाता है। दोनों प्रोसेस के अपने अपने लूप होल्स और एडवांटेजेस हैं, लेकिन फ़ायदा सबसे बड़ा क्या होता है ऑटोमेटिक पे शिफ्ट होने का, कि आपका जो प्रोसेस है वो कंपैरेटिवली ज़्यादा फास्टर हो जाता है, प्रोडक्शन ओरिएंटेड हो जाते हैं आप, ठीक है जी।
तो plucking जब हो जाती है, हमें प्लांट से क्या मिल जाता है, उसके Cotton बॉल मिल जाते हैं। अब इस Cotton बॉल के अंदर क्या सिर्फ Cotton फाइबर है? बिल्कुल भी नहीं। इसमें से हमें फाइबर एक्सट्रैक्ट करना है, बाकी सारी यूजलेस चीज़ें हमें हटानी है। तो उसके लिए Cotton बॉल को हम कहाँ लेके जाएंगे? अब देखें यहाँ रेड मार्कर से जो मैंने शो किया, बेसिकली इस पर्टिकुलर अंडरलाइन वाले पार्ट को हमने यहाँ पर जो शो किया, ये हमारा पर्टिकुलर प्रोडक्ट है। ये प्रीवियस प्रोसेस का रॉ मटेरियल है और आगे वाले प्रोसेस के अंदर हमने उसको एज अ प्रोडक्ट शो किया है। तो plucking का जो प्रोडक्ट है हमारे पास वो क्या है? Cotton ball. Cotton ball ginning mill का रॉ मटेरियल होता है। plucking और ginning इटसेल्फ टेक्सटाइल इंडस्ट्री का पार्ट नहीं है, लेकिन इनसे क्योंकि हमारे फाइबर की प्रॉपर्टीज़ पे इम्पैक्ट पड़ सकता है तो इस वजह से हम थोड़ा बहुत डिस्कस कर रहे हैं। वैसे तो कल्टीवेशन को भी हमें डिस्कस करना चाहिए डिटेल, मैंने अगर इस पर वीडियो बनाई तो इंशाल्लाह मैं इसमें अटैच कर दूंगा। अब Cotton बॉल के साथ सिनेरियोस क्या हैं कि भाई इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी यूजलेस चीज़ें भी हैं जिसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है। तो हम उसको कहाँ लेके जाते हैं? ginning मिल लेके जाते हैं। ginning मिल हमें हमारे मतलब की चीज़ दे देती है। ginning मिल के अंदर मेनली क्या हो रहा होता है, सबसे पहली चीज़ कि वहाँ सेपरेशन होती है। किस चीज़ की सेपरेशन होती है? बेसिकली उसके अंदर सीड होता है, ट्रैश कंटेंट होता है, उसमें ऐसे फाइबर भी होते हैं जिसको आप धागे में कन्वर्ट कर सक कर सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा स्मॉल फाइबर भी हो सक, होते हैं जो कि धागे में कन्वर्ट नहीं हो सकते। उन स्मॉल फाइबर्स को लिंटर्स कहा जाता है। जो लॉन्ग लेंथ फाइबर है जिसे आप yarn में कन्वर्ट कर सकते हैं वो लिंट्स कहलाते हैं। ठीक है जी। तो उसको बेसिकली हमने एक्सट्रैक्ट करना होता है हमारे मतलब की चीज़। अब वो जैसी फाइबर्स की क्लीनिंग वगैरह हो जाती है, हमारे मतलब की चीज़ सेपरेट हो जाती है। अब जाहिर है वो फाइबर फैला हुआ है, उसकी डेंसिटी बहुत लो है, उसको ट्रांसपोर्ट करना बड़ा मुश्किल है, उसको स्टोर करना बड़ा मुश्किल है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा जगह घेर रहा है। लिहाजा आप उसको फैली हुई फॉर्म में यूज़ नहीं कर सकते। आपने उसको किस में कन्वर्ट करना है? बेसिकली किसी कॉम्पैक्ट किस्म की फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो वो बेसिकली हमारे पास कंप्रेसर्स वगैरह होते हैं, एयर कंडीशनिंग करके आप उसका मॉइस्चर वगैरह निकालते हैं और फिर अच्छे से कंप्रेस करके उसे इस तरह के पैकेट्स में ले आते हैं। ठीक है। और ज़ाहिर है ये याद रखिएगा, बिल्कुल थोड़ा सा भी मॉइस्चर जाएगा तो ये ये जो पैकेट है जिसको हम बेल कहते हैं, ठीक है, ये हल्के से भी मॉइस्चर से क्या हो सकती है, दोबारा से स्वेल हो सकती है, इसकी जो डायमेंशन है वो दोबारा आउट हो सकती हैं, बड़ी हो सकती है। तो ट्रांसपोर्ट करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा इसको। ठीक है। लिहाजा आप इसको क्या करते हैं, बिल्कुल प्लास्टिक से रैप करते हैं और मेटल के वायर से अच्छे से बांध देते हैं कि किसी भी तरीके से एक्सपेंशन ना हो पाए। ठीक है। तो ginning से हमें क्या मिल रहा होता है, बेल मिल रही होती है। बेसिकली ये हमारे पास टेक्सटाइल के प्रोसेस में इंक्लूड नहीं होते। बेल जो हमें मिल गई, यहाँ से हमारे पास आगे के प्रोसेस डिस्कस होंगे। बेसिकली टेक्सटाइल हमारा यहाँ से स्टार्ट हो रहा होता है। spinning मिल के अंदर जब बेल आती है तो सबसे पहले Blowroom का प्रोसेस होता है। Blowroom के बाद फिर हमारे पास carding होती है।
combing होती है। वैसे तो combing एक ऑप्शनल प्रोसेस है, फिर drawing होती है, drawing के बाद simplex का प्रोसेस होता है और फिर हमारे पास ring spinning हो जाती है। ठीक है, तो इस चीज़ को ज़रा देखते हैं। बेसिकली डिटेल में हम लोग बाद में देखेंगे, इस पर डिटेल वीडियो मैं इंशाल्लाह बनाऊंगा, लेकिन बेसिक सिनेरियोज, बेसिक फंक्शंस देख लेते हैं। ठीक है जी, तो बेल जब यहाँ पर आई, आप ये याद रखिएगा ginning में एक हद तक क्लीनिंग की जाती है, स्टिल there are possibilities कि उसमें बहुत सारा ट्रैश अभी भी रह गया हो। ठीक है, दूसरी चीज़, जब आपने Cotton फाइबर को कंप्रेस किया था तो फाइबर काफ़ी ज़्यादा इंटेंगल हो गया था। अब धागा बनाना है तो फाइबर को सीधा करना बहुत ज़रूरी है, उसमें से मज़ीद ट्रैश निकालना ज़रूरी है। तो Blowroom के अंदर क्या फंक्शन होते हैं? ओपनिंग, क्लीनिंग और ब्लेंडिंग के फंक्शन होते हैं। ये तीन बड़े इंपॉर्टेंट फंक्शन हैं जो कि Blowroom में परफॉर्म किए जा रहे होते हैं। और Blowroom असल में क्या होता है, बहुत सारी सीरीज़ ऑफ मशीनरीज होती हैं यहाँ पर जिसके थ्रू ओपनिंग, क्लीनिंग, ब्लेंडिंग का काम कराया जा रहा होता है। ठीक है जी, ओपनिंग और क्लीनिंग एक दूसरे से एसोसिएटेड हैं। ये इमेजिन करें कि फाइबर, दो फाइबर हैं, उनके दरमियान में ट्रैश फंसा हुआ है, तो जब तक मैं इसको ओपन नहीं करूँगा वो ट्रैश नहीं निकलेगा। तो क्लीनिंग तभी होगी जब आप अच्छे से उसको ओपन कर लेंगे। लेकिन अच्छा, ओपनिंग से रिलेटेड भी लोगों की मिसकॉन्सेप्शन होती है कि ओपन करने का मतलब क्या है कि आप फाइबर को खोल रहे हैं, किस तरह खोल रहे हैं। बेसिकली ओपनिंग आप समझ लें कि फाइबर काफ़ी इंटेंगल हुए हैं, उसे डीटेंगल करने को ओपन ओपनिंग कहा जा रहा है। ठीक है, अच्छा, एक चीज़ तो यार समझ में आ गई कि ओपनिंग और क्लीनिंग एक दूसरे से एसोसिएटेड है। फिर तीसरी चीज़ ब्लेंडिंग है। बेसिकली ब्लेंडिंग का क्या मतलब होता है इसको भी ज़रा समझें। कई दफ़ा ऐसा होता है कि हमारी एक ही फील्ड से Cotton आ रहा है, उस प्लांट की ऊपर वाले जो फाइबर होते हैं, ऊपर वाले जो Cotton के फ्लावर होते हैं, उसके अंदर ट्रैश कंटेंट डिफरेंट है, नीचे वालों में ट्रैश कंटेंट डिफरेंट है, किस तरह की कंडीशन से वो एक्सपोज्ड है, ये चीज़ भी बहुत मैटर करती है। ठीक है, एक ही प्लांट के अंदर जो फाइबर है उसकी प्रॉपर्टीज़ में भी काफ़ी ज़्यादा फ़र्क हो सकता है। तो अगर मैंने उसको अच्छे से मिक्स नहीं किया, डायरेक्टली धागा बना दिया, तो उस धागे के अंदर भी थोड़ी थोड़ी लेंथ के बाद प्रॉपर्टीज़ की वेरिएशन होगी। बज़ाहिर उस वक्त तो मुझे नहीं पता चलेगा, लेकिन जब मैं उसे डाई करूँगा तो कहीं से डाई ज़्यादा एब्जॉर्ब होगी, कहीं से कम एब्जॉर्ब होगी, कलर वेरिएशन भी उसके अंदर आ सकती है, बहुत सारे मसले मसाइल आएंगे अगर मैं उन फाइबर्स को सही से ब्लेंड नहीं करूँगा। तो उसे ब्लेंड करना बहुत ज़रूरी है, उसे मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। इस चीज़ को आप ऐसे ही समझें कि जैसे आप लोग फ्रूट चाट खा खाते हैं तो फ्रूट चाट के अंदर आप अलग अलग फ्रूट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर मैं आपसे कहूँ कि उन फ्रूट्स को आप उस फ्रूट चाट के साथ कुछ ऐसा करें कि मैं अलग अलग फ्रूट्स को आइडेंटिफाई नहीं कर पाऊँ, तो क्या करेंगे आप? उसको अच्छे से ग्राइंड कर देंगे। जब ग्राइंड करेंगे तो सारे फ्रूट्स इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। ठीक है, इसका ये मतलब नहीं है कि फ्रूट्स की जो वेरिएशन है, टेस्ट की वेरिएशन है, वो ख़त्म हो जाएगी। बेसिकली वो वेरिएशन इतना इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी कि आप उस वेरिएशन को पकड़ नहीं सकेंगे। तो ब्लेंडिंग का यही पर्पज़ होता है कि जो भी फाइबर हमारे पास आ रहा है उसे अच्छे से ब्लेंड कर दिया जाए ताकि उसकी कलर वेरिएशन डिटेक्टेबल ना हो, ताकि उसके अंदर प्रॉपर्टीज़ की जो वेरिएशन है वो इतनी डिटेक्टेबल ना हो, ज़ाहिरी तौर पे इतना पता ना चले। ठीक है जी, जब आप ओपनिंग क्लीनिंग कर देते हैं तो ज़ाहिर है पहले तो बेल की शक्ल में कॉम्पैक्ट हालत में था फाइबर, अब जब आपने उसको ओपन कर दिया है तो सारा का सारा फाइबर खुल गया, वो छोटे छोटे से टुकड़ों की शक्ल में होता है और वो टुकड़े टफ्ट कहलाते हैं और ये टुकड़े मिल के एक बड़ी सी शीट की शक्ल में आगे जा रहे होते हैं। तो ये जो फाइबर की एक शीट होती है इसे हम लैप कहते हैं। वैसे अगर उस शीट में स्ट्रेंथ हो, रिक्वायर्ड स्ट्रेंथ हो, तो आप उसे फैब्रिक कह सकते हैं, लेकिन क्योंकि फाइबर बड़े लूज फॉर्म में है, उसमें कोई स्ट्रेंथ नहीं है, तो इसीलिए इस शीट को आप क्या कहते हैं, लैप कहते हैं, ठीक है। ये याद रखना है, फाइबर्स की जो शीट है और वो काफ़ी थिक शीट है तो उसे आप लैप कह रहे हैं, उसमें कोई स्ट्रेंथ नहीं होती। अगर ये शीट बहुत फाइन हो तो उसे वेब कहा जाता है, ठीक है। और दोनों में ही कोई स्ट्रेंथ नहीं होती, स्ट्रेंथ होती है तो आप उसे फैब्रिक की डेफिनेशन में इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल आपको लैब का एक आइडिया हो गया कि पहले बेल की शक्ल में था फाइबर, कॉम्पैक्ट हुआ हुआ था, अब वो एक शीट की शक्ल में आ गया और शीट की शक्ल में आगे बढ़ रहा है। और ये याद रखिएगा, कभी भी आप फाइबर के ऊपर एक वाइड विड्थ का प्रोसेस करा रहे हैं, छोटी सी जगह पर नहीं बल्कि काफ़ी फैली हुई जगह पे आप प्रोसेस करा रहे हैं, तो आपने हमेशा उस फाइबर को लैब की शक्ल में यूटिलाइज करना होगा, ठीक है जी। तो लैब बन के वो शीट बन के आगे जा रहा है, क्योंकि जाहिर है आगे भी जो प्रोसेस करना है मैंने उसके ऊपर वाइड विड्थ का प्रोसेस करना है, काफ़ी ओपन विड्थ के अंदर प्रोसेस करना होगा, ठीक है। मशीन की मैक्सिमम विड्थ यूटिलाइज हो जाए इसलिए हमने उसे लैब में कन्वर्ट किया है, ठीक है। अब इसको समझें, Blowroom के बाद हमारे पास carding में आ रहा है। अच्छा, ये चीज़ भी समझिएगा, Blowroom को Blowroom क्यों कहते हैं, मैंने आपको बताया सीरीज़ ऑफ मशीनरीज होती हैं। जब फाइबर खुल चुका है तो वो अब जाहिर है आप हाथ से एक मशीन से दूसरी में ट्रांसफ़र नहीं करते हैं, एयर ब्लोअर्स के थ्रू ये सारा काम हो रहा होता है उसके अंदर, ठीक है जी। तो इस वजह से आप उसे ब्लो Blowroom कहा जाता है, ठीक है। उसके अंदर as per standard company to company machineries vary कर सकती हैं, डिपेंड करता है किस लेवल की एफिशिएंसी, क्लीनिंग वगैरह आपको चाहिए, ठीक है। carding पे आ जाते हैं। अब carding बेसिकली क्योंकि ये वो लास्ट प्रोसेस है, यहाँ पर दो फंक्शन होते हैं, ओपनिंग और क्लीनिंग, सिर्फ ये दो फंक्शन, ठीक है। बाकी जितनी चीज़ें वो हम ज़ाहिर है डिटेल्ड लेक्चर्स के अंदर कवर करेंगे। ओपनिंग और क्लीनिंग यहाँ पर भी हो रही है, ओपनिंग वहाँ पर भी हो रही थी, क्लीनिंग वहाँ पर भी हो रही थी, यहाँ पर भी हो रही है। तो इस चीज़ को हम कैसे समझें? बेसिकली वहाँ पर ही हम तरीके से काम करते थे, दोबारा से वो प्रोसेस हम क्यों कर रहे हैं इसके अंदर, इसकी लॉजिक ज़रा गौर से समझिएगा। मिसाल के तौर पे अगर किसी बंदे के बाल बहुत ज़्यादा उलझे हुए हैं और उसे उसके बालों में जुएं पड़ जाएं तो फिर क्या करेगा? अब जाहिर है उन शदीद उलझे हुए बालों में से अगर हमने जुएं निकालनी है, मेनली जुएं निकालने के लिए आपने देखा होगा ये वाला कोम्ब यूज़ किया जाता है जो कि बड़ा फ़ाइन है, लेकिन बहुत ज़्यादा उलझे हुए हैं, अगर मैं ज़बरदस्ती उन बालों में ये घुसाऊंगा तो क्या होगा, बाल टूटना शुरू हो जाएंगे। हम नहीं चाहते कि वो डैमेज हो। बिल्कुल इसी तरीके से आपने क्या करना है, सबसे पहले इससे आपने उसे सेपरेट करना है ताकि इंटेंगलमेंट उसकी ख़त्म हो।
देन आप थोड़ा और इंटेंगलमेंट रिड्यूस करेंगे उसकी इस तरह के कोम से, देन आप उसके अंदर ये चीज़ यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह से आप यही कॉन्सेप्ट इसके ऊपर भी अप्लाई करें। जब हमारे पास फाइबर बेल में था तो शदीद इंटेंगल्ड था, उसको डायरेक्टली बहुत फाइन क्लीनिंग मैं नहीं कर सकता था। अगर मैं करता तो फाइबर डैमेज होना शुरू हो जाता है, इसीलिए हमने वहाँ पर कोर्स क्लीनिंग की है, थोड़ा सा ओपन किया, थोड़ा सा ट्रैश रिलीज़ किया। फाइन क्लीनिंग हम कौन सी स्टेज पे करते हैं? carding की स्टेज पे करते हैं। सुपर फाइन क्लीनिंग यहाँ पर होती है, जितना मैक्सिमम ट्रैश निकल सकता है वो carding की स्टेज पे निकल जाता है। ये इसीलिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट प्रोसेस है क्योंकि ये लास्ट स्टेज है जहाँ पे क्लीनिंग हो रही होती है। इसी वजह से हम इसको हार्ट ऑफ spinning भी कहा करते हैं। हार्ट से रिलेटेड आपको पता है कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम हमारे दिमाग में आता है इसी वजह से, क्योंकि इसका नाम हार्ट ऑफ spinning है, इसी वजह से हम इसे क्या कहते हैं, carding कहा करते हैं। ठीक है जी। अब जाहिर है उसने जो क्लीनिंग की थी वो लैप की की थी। लैप क्या था हमने डिस्कस किया, एक शीट थी। अब उसे कन्वर्ट कर देता है ये स्ट्रैंड के अंदर। किसमें? स्ट्रैंड में कन्वर्ट कर देता है। स्ट्रैंड मैंने आपको बताया था वन डायमेंशनल ऑब्जेक्ट होता है, लेकिन इसके अंदर कोई ट्विस्ट नहीं होता। अगर ट्विस्ट होता, स्ट्रेंथ होती इसके अंदर, तो हम इसे yarn कह सकते थे। ये बिल्कुल सीधे सीधे स्टेपल फाइबर्स हैं, ठीक है, बस एक पतली सी स्ट्रैंड है। तो ये याद रखना है, इस चीज़ को आप क्या कहते हैं, स्लाइवर। अभी तक कितनी फॉर्म्स पढ़ ली हम लोगों ने? बेल जो कि कॉम्पैक्ट फॉर्म थी उसको ओपन करके शीट में कन्वर्ट किया। शीट क्या कहलाती है? कॉम शीट हमारे पास लैप कहलाती है। देन हमने उसको एक स्ट्रैंड में कन्वर्ट कर दिया, तो वो चीज़ क्या है, स्लाइवर। स्लाइवर के अंदर कोई ट्विस्ट नहीं होता, कोई स्ट्रेंथ मौजूद नहीं होती। अब ये याद रखिए, combing असल में एक ऑप्शनल प्रोसेस है carding के बाद वाला, और ये भी एक काफ़ी ज़्यादा चौड़ाई के ऊपर प्रोसेस किया जा रहा होता है। अगर हमने उसको प्रोसेस को करना है तो मैं स्लाइवर यूज़ नहीं कर सकता। मिसाल के तौर पे मशीन की ये विड्थ है और स्लाइवर जो है उसका डायमीटर देखें बहुत पतला सा है। क्या मशीन की पूरी विड्थ यूटिलाइज होगी अगर मैं combing का प्रोसेस करूँगा? बिल्कुल भी नहीं होगी। तो अगर मुझे ये ऑप्शनल प्रोसेस करना है तो मुझे उस स्लाइवर को लैप में कन्वर्ट करना पड़ेगा। लैप में कन्वर्ट करने के बाद मैं उसके ऊपर combing करा सकता हूँ, वरना मैं combing नहीं करा सकता। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर हम इसको बाईपास कर रहे हैं combing को, तो इसी स्लाइवर को हम डायरेक्टली आगे नेक्स्ट प्रोसेस में ले जाएंगे drawing के अंदर, लेकिन अगर हम combing कर रहे हैं तो इसे लैप में कन्वर्ट करेंगे। खैर, combing क्या होती है, combing के बारे में समझ लें। अक्सर लोग इसे कंफ्यूज करते हैं कि combing के अंदर भी हमारे पास क्लीनिंग होती है, लेकिन असल में क्लीनिंग नहीं होती। यहाँ पर हम क्या करते हैं, शॉर्ट फाइबर्स को रिमूव करते हैं, शॉर्ट फाइबर रिमूवल।
एक तो वो शॉर्ट फाइबर थे जो कि ginning में हमने हटाए थे जिससे yarn बन ही नहीं सकता था। यहाँ पर जो शॉर्ट फाइबर जो हटा रहे होते हैं, ये वो फाइबर होते हैं जो कि स्पनेबल हैं, मतलब आप उससे धागा बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप उसकी हेयरीनेस रिड्यूस करने के लिए, उसका ट्विस्ट कम करने के लिए, उसकी कोहेसिवनेस ताकि ज़्यादा रहे, इसीलिए हम उसमें से एक्सट्रीमली जो शॉर्ट फाइबर है हमारे पास, स्पनेबल शॉर्ट फाइबर, उसको हम रिमूव कर रहे होते हैं। मतलब उससे धागा बन सकता था, उसको हम रिड्यूस कर रहे हैं। तो इमेजिन करें कम से कम भी twenty percent, twenty five percent wastage आ रहा है। जितनी वेस्टेज बढ़ेगी मेरा धागा उतना ज़्यादा महंगा होता चला जाएगा, ठीक है। तो इसी वजह से एक ऑप्शनल प्रोसेस है। कोम्ड yarn या कार्डेड yarn के बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो combing आप लोगों ने शॉर्ट फाइबर रिमूव करने के लिए की जा की जाती है ताकि yarn की प्रॉपर्टीज़ एनहांस हो जाएं। लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ तभी की जाती है जब कस्टमर आपको बोले कि उसे कोम्ड yarn चाहिए। अननेसेसरीली आपने प्रोसेस नहीं करना क्योंकि इससे कॉस्ट आपकी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, काफ़ी ज़्यादा वेस्टेज होती है इसके अंदर। फिर combing से जब हमारे पास निकलता है फाइबर तो किस शक्ल में निकलता है? स्लाइवर की शक्ल में निकलता है। मैंने अभी बता दिया स्लाइवर क्या है, कंटिन्यूस स्ट्रैंड। अब उसमें कोई ट्विस्ट नहीं है, बहुत वीक है, तो मैं क्या करूँ, उस कंटिन्यूस स्ट्रैंड को किसी चीज़ पे लपेटूँ। लपेटने के लिए आपको पता है कि लपेटने में क्या होती है, फोर्स अप्लाई होती है, ब्रेक हो सकता है। लिहाजा आप उसे लपेटते नहीं बल्कि बहुत बड़े बड़े ड्रम्स में कलेक्ट करते हैं। ड्रम के नीचे क्या लगी होती है, स्प्रिंग लगी होती है। तो जब ड्रम में आप उसे कॉयल कर करके रख रहे होते हैं, जैसे जैसे वो भारी होता जाता है वो नीचे उस स्प्रिंग को दबाते आता है और इस तरीके से आप उसे ड्रम में कलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो स्लाइवर के बारे में याद रखिएगा, आप इसकी कभी भी वाइंडिंग नहीं करते हैं किसी चीज़ के ऊपर क्योंकि कोई स्ट्रेंथ नहीं है, ब्रेक हो जाएगा वो। आप इसे हमेशा ड्रम में कलेक्ट करेंगे, इस स्प्रिंग वाले ड्रम्स होते हैं इसके अंदर, ठीक है। स्प्रिंग क्यों लगी होती है इसका भी पर्पस बता देता हूँ। मेनली अगर पूरा नीचे तक होगा, इसमें स्प्रिंग नहीं होगी तो अक्सर स्लाइवर काफ़ी ज़्यादा वीक होता है, जिसकी वजह से वो अपने वेट से भी ब्रेक हो सकता है, depending on fibre to fibre, ठीक है। लेकिन जब ये चीज़ ऊपर होती है, बिल्कुल इसका बेस ऊपर होता है शुरू शुरू में, तो क्या होता है डायरेक्टली यहीं पर आता है और इसके ऊपर लिपटना शुरू हो जाता है। जैसे जैसे वो भारी होता जाएगा नीचे जाती जाएगी स्प्रिंग। आगे चलते हैं, स्लाइवर हमने कलेक्ट कर लिया, drawing के अंदर लेकर आ गए। drawing का प्रोसेस जो होता है drawing फ्रेम पे होता है, जो मशीन होती है उसे drawing फ्रेम कहा जाता है। कई दफ़ा ये प्रोसेस दो दो दफ़ा कराया जाता है, तीन तीन दफ़ा भी कराया जाता है, डिपेंड करता है अगर हम ब्लेंड कर रहे हैं पॉलिएस्टर Cotton को, ठीक है। खैर इस प्रोसेस में हमारा पर्पस क्या है, वैसे इसे डिटेल में हम समझेंगे अगर इस पर लेक्चर बनाया मैंने, लेकिन इसके अंदर फंक्शन क्या होता है, मेनली दो फंक्शन होते हैं। एक हमारे पास डबलिंग होता है और एक हमारे पास ड्राफ्टिंग होता है। डबलिंग क्या होती है बेसिकली कि स्लाइवर्स को कंबाइन कर रहे होते हैं हम। जैसे एक स्लाइवर आया, दो स्लाइवर आए, तो हम उन दोनों को ज्वाइन करके एक ही स्लाइवर बना देंगे, ठीक है। डबलिंग इंडस्ट्री में कई दफ़ा छः स्लाइवर्स की डबलिंग होती है, आठ स्लाइवर की डबलिंग होती है, दस, बारह, इस तरीके से इवन नंबर ऑफ स्लाइवर्स की हम लोग नॉर्मली डबलिंग करा रहे होते हैं। मतलब सिंपल कंबाइनिंग ऑफ स्लाइवर्स Is called doubling. अब आप खुद सोचें, जब स्लाइवर्स को कंबाइन कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, स्लाइवर थिक हो रहा है या फाइन हो रहा है? थिक हो रहा है ऑब्वियसली। हमें yarn कैसा बनाना है, फाइन बनाना है, लेकिन स्लाइवर थिक हुए जा रहा है, तो उसको क्या करना होगा, पतला करना होगा। तो ड्राफ्टिंग करके हम उसे पतला करते हैं। नॉर्मली ड्राफ्टिंग कहा जाता है खींचने को। मिसाल के तौर पे मेरे पास एक च्युइंगम है, जब मैं उसे खींचूंगा तो क्या होगा, वो पतली हो जाएगी बहुत। बिल्कुल यही कॉन्सेप्ट हमारा स्लाइवर के ऊपर है। स्लाइवर को भी हम पतला करते हैं। बेसिकली हमारे पास सेट ऑफ रोलर्स होते हैं, स्लाइवर यहाँ पर आता है, ठीक है, और रोलर्स के थ्रू हम उसके ऊपर फोर्स अप्लाई कर सकते हैं। आप याद रखिएगा जितनी फोर्स अप्लाई होगी वो चीज़ पतली हो जाएगी, ठीक है। अब च्युइंगम की तरह का कॉन्सेप्ट हमने इमेजिन करना है। अब असल में फोर्स अप्लाई कैसे होगी, हमें पता है force equal to M A, acceleration create करनी है ना, तो बेसिकली यहाँ से जो स्लाइवर इंसर्ट हो रहा है इन फीडिंग रोलर्स के थ्रू, इसकी स्पीड हमने कम रखनी होती है और जो आगे डिलीवरी रोलर्स होते हैं उनकी स्पीड हम बढ़ा देते हैं। जब ये स्पीड डिफरेंस आएगा तो एक्सेलरेशन क्रिएट होगी। एक्सेलरेशन का मतलब क्या है कि इसके अंदर लाजमी क्या क्या आ जाएगा, बेसिकली फोर्स क्रिएट होगी, और उसी फोर्स की वजह से क्या होगा कि इसके अंदर ड्राफ्ट आएगा, इसका जो स्लाइवर है वो कंपैरेटिवली पतला हो जाएगा। ये हमेशा याद रखिए, ड्राफ्टिंग की टर्म spinning के अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ हो रही होती है। मतलब आप क्या कर रहे हैं, किसी भी चीज़ की थिकनेस रिड्यूस कर रहे हैं, खींच खींच के आप उसकी थिकनेस रिड्यूस कर रहे हैं, इसको हम क्या कहते हैं, ड्राफ्टिंग कहते हैं, ठीक है जी। अच्छा, यहाँ पर भी हमने क्या किया कि उसको अभी तक किस फॉर्म में कन्वर्ट किया, दोबारा से स्लाइवर में कन्वर्ट कर लिया। पिछले स्लाइवर में और इस स्लाइवर में क्या फ़र्क होगा कि यहाँ पर हमने अच्छे से डबलिंग भी की है, ड्राफ्टिंग भी की है, फाइबर और ज़्यादा अलाइन हो चुके होंगे खिंच खिंच के, ठीक है। अब जो नेक्स्ट प्रोसेस है हमारे पास वो क्या है, simplex. simplex क्या प्रोसेस होता है उसको समझें। इसके अंदर क्या फंक्शन होते हैं, तीन बड़े इंपॉर्टेंट फंक्शन होते हैं simplex के अंदर। सबसे पहले हम क्या करते हैं, ड्राफ्टिंग करते हैं। वही ड्राफ्टिंग, जाहिर है अभी तक स्टिल वो स्लाइवर है, हमें उसे yarn में कन्वर्ट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा पतला करना होगा, तो मज़ीद उसको ड्राफ्ट करना ज़रूरी है। मज़ीद ड्राफ्ट कर देंगे, लेकिन जितना फाइन होता जाएगा उसकी स्ट्रेंथ और कम होती जाएगी, क्योंकि ऑलरेडी उसके अंदर फाइबर सारे स्ट्रेट हैं। स्ट्रेंथ ऐड करने के लिए हमें क्या करना है, मैंने आपको बताया था, हमें उसको ट्विस्ट करना पड़ेगा। तो ये वो पहला प्रोसेस है जहाँ पे इसमें हल्का सा स्लाइट सा ट्विस्ट इंसर्ट होगा। तो simplex के अंदर क्या किया जाता है, स्लाइट ट्विस्ट इंसर्ट किया जाता है। ये सबसे पहली जगह है जहाँ पर इसमें ट्विस्ट इंसर्ट हो रहा है, बहुत हल्का सा अमाउंट ऑफ ट्विस्ट होता है। अब जब मैंने इसको ट्विस्ट इंसर्ट कर दिया तो मैं क्या करूँ, इसे ड्रम्स में कलेक्ट करूँ? बिल्कुल भी नहीं। ड्रम्स में कलेक्ट करेंगे, लूज छोड़ेंगे तो there is a possibility वो ट्विस्ट खुल जाए, ठीक है। ट्विस्ट करने के बाद उसमें थोड़ी बहुत स्ट्रेंथ आ जाती है, इसीलिए हम उसे लपेट सकते हैं, उसकी वाइंडिंग करा सकते हैं, ठीक है। तो ये वो पहली जगह है जहाँ पर पैकेज फॉर्मेशन होगी।
पैकेज फॉर्मेशन, ठीक है। ये चीज़ आपने याद रखनी है। स्पिनिंग के अंदर अक्सर जो पैकेज फॉर्मेशन का वर्ड यूज़ होगा, इसका मतलब क्या है कि वाइंडिंग हो रही है, ठीक है। नॉर्मली जो हमारे पास यहाँ पर पैकेज बन रहा है, जो चीज़ हमारे पास बनी है स्लाइवर के बाद, उस चीज़ को हम इस तरह के पैकेजेस पे लपेटते हैं, इसको हम सैम्पल भी कह रहे होते हैं। खैर, यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट समझने की बात यह है कि जो स्लाइवर था अब उसमें थोड़ा सा ट्विस्ट आ गया और ज़्यादा फाइन हो गया। क्या अब मैं उसे स्लाइवर कह सकता हूँ? बिल्कुल भी नहीं। स्लाइवर के अंदर फाइबर स्ट्रेट होते हैं, यहाँ पर जब ट्विस्ट आ गया तो अब वो स्ट्रेट नहीं है। अगर थोड़ी सी स्ट्रेंथ आ गई तो मैं क्या उसे yarn कह सकता हूँ? yarn भी नहीं कह सकता। yarn में अच्छा खासा ट्विस्ट होता है और अच्छा खासा फाइन होता है। मतलब क्या हुआ, ये स्लाइवर और yarn के दरमियान की कोई चीज़ है, ठीक है। स्लाइवर और दरमियान, स्लाइवर और yarn का कोई इंटरमीडिएट प्रोडक्ट है, ठीक है। इसी वजह से आप इसके लिए एक अलग नाम तजवीज़ करते हैं और ये नाम क्या कहलाता है? रोविंग कहलाता है। रोविंग बेसिकली क्या होती है? स्लाइवर से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, yarn से ज़्यादा वीक होती है। स्लाइवर से ज़्यादा फाइन होती है, yarn से ज़्यादा कोर्सर होती है, ठीक है। ये चीज़ याद रखनी है आपने। रोविंग बना ली और रोविंग की हमने क्या कर दी? पैकेज फॉर्मेशन कर दी। इस तरह के बड़े बड़े से पैकेज बना लेते हैं। देन अच्छा, ये चीज़ भी याद रखनी है, स्लाइवर हमारे पास परफेक्टली राउंड नहीं होता क्योंकि स्लाइवर में सारे सारे फाइबर सीधे होते हैं, तो मेनली स्लाइवर हमारा चपटा हो जाता है दबने के बाद, ठीक है। लेकिन रोविंग के अंदर क्योंकि ट्विस्ट आ चुका है, रोविंग परफेक्टली राउंड होती है, ठीक है। ये वैसे बहुत एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, जब हम कोर स्पिनिंग को डिस्कस करेंगे तो इस चीज़ की इंपॉर्टेंस समझ में आएगी। फ़िलहाल अभी के लिए इतना ही याद रखें कि रोविंग राउंड होती है क्योंकि उसमें ट्विस्ट आ चुका है, परफेक्टली राउंड होती है। स्लाइवर हमेशा कभी भी परफेक्टली राउंड नहीं हो सकता क्योंकि उसमें कोई ट्विस्ट नहीं है, वो बिल्कुल चपटा भी हो सकता है दबने के बाद, ठीक है, फ्लैट हो सकता है वो। अच्छा, अब रोविंग के बाद हम आगे चलते हैं। रोविंग से हमने क्या करना है? ring spinning करनी है। ring spinning के अंदर जो हमारा प्रोसेस होता है वो इस तरह से होता है कि हमारी जो रोविंग लगी हुई है ऊपर, उससे हम लेकर आते हैं और यहाँ पर बेसिकली यही तीन फंक्शन होते हैं, ड्राफ्टिंग, ट्विस्टिंग और पैकेज फॉर्मेशन, ठीक है जी। ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस हैं। अब लेकिन यहाँ पर हम क्या बना रहे हैं? ring spinning फाइनल स्टेज है, यहाँ पर हम yarn बना रहे हैं, तो यहाँ पर फाइनल ड्राफ्ट करते हैं हम, मतलब मैक्सिमम जितना फाइन yarn चाहिए उतना ड्राफ्ट दे देते हैं। डायरेक्टली शुरू की स्टेज में हम ड्राफ्ट क्यों नहीं दे सकते थे? क्योंकि एकदम बहुत ज़्यादा हाई ड्राफ्ट से स्लाइवर ब्रेक हो सकता था। आहिस्ता आहिस्ता हम ड्राफ्ट देते हुए उसे इस स्टेज तक लेकर आए। यहाँ मैक्सिमम जितना फाइन करना है आप उसे फाइन कर लेंगे, ये फाइनल ड्राफ्ट दिया जाता है यहाँ पे, ठीक है। और ट्विस्ट भी उसको फाइनल दिया जाता है। बेसिकली जाहिर है yarn के अंदर जितनी स्ट्रेंथ रिक्वायर्ड होगी एज पर बायर्स रिकमेंडेशन, उतना ट्विस्ट हम इसमें ऐड करते हैं ताकि रिक्वायर्ड स्ट्रेंथ मिल जाए, ठीक है। अब बहुत गौर से समझिएगा इसको ring spinning क्यों कह रहे हैं। यहाँ बीच में ड्राफ्टिंग करने के बाद रोलर्स के थ्रू ड्राफ्टिंग करने के बाद जब हम इसको वाइंड कर रहे होते हैं तो हमारे पास इस तरह की एक रिंग लगी हुई होती है यहाँ मेटल की, उसके थ्रू इसके ऊपर लिपट रहा होता है। तो रिंग के दरमियान में पैकेज बन रहा है। आप पैकेज को कभी भी बहुत बड़े साइज़ का नहीं कर सकते हैं, बहुत बड़ी बड़ी कोन्स नहीं बना सकते हैं, क्योंकि पैकेज मैक्सिमम इतना बड़ा हो सकता है, इतनी रिंग है, रिंग से ज़्यादा बड़े साइज़ का बना नहीं सकते हम, ठीक है। उसके अलावा भी कई सारे टेक्निकल इश्यूज़ होते हैं, ठीक है, लेकिन ये याद रखें हम बहुत ज़्यादा धागा इस पर नहीं लपेट सकते, इसीलिए छोटे छोटे साइज़ के पैकेजेस बना रहे होते हैं। इन छोटे पैकेजेस की वजह से ही हम इसे क्या कहते हैं, बेबी कोन कहते हैं, ठीक है, बेबी कोन या फिर रिंग बॉबिन भी आप इसे कह सकते हैं, ठीक है। तो इंशाल्लाह अगर मैंने इस टॉपिक के ऊपर, इन सारे कॉन्सेप्ट्स के ऊपर डिटेल्ड लेक्चर बनाया तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, फिर आगे डिस्कस करेंगे हम लोग। Thank you.